आज के video class IRPWM video संख्या 16 में आपका पुनः स्वागत है। इस video class में हम अध्ययन करेंगे मेन लाइन, लूप लाइन एवं साइडिंग में प्रयुक्त न्यूनतम Rail Section एवं इन लाइनों पर प्रयुक्त किए जाने वाले Fish Plate के संबंध में। तो प्रारंभ करते हैं आज की क्लास। सर्वप्रथम मेन लाइन में प्रयुक्त किए जाने वाले न्यूनतम Rail Section के बारे में डिस्कस करते हैं। मेन लाइन पर जब भी track renewal का कार्य करना हो या डबलिंग का कार्य करना हो या नई लाइन डालनी हो अथवा गेज में परिवर्तन करना हो तो इन सभी कार्यों में प्रयुक्त Rail Section या प्रयुक्त न्यूनतम Rail Section 60 kilogram प्रति मीटर 90 यूटीएस की होगी। परंतु नई लाइन एवं गेज कन्वर्जन वाले रूट पर अनुमानित अनुमानित ट्रैफिक जीएमटी 5 जीएमटी से कम हो तो भविष्य में प्रोजेक्टेड एक्सटेंशन को ध्यान में रखते हुए 60 किलोग्राम प्रति मीटर सेकेंड हैंड रेल का प्रयोग किया जाएगा, यदि ऐसी रेलें रेलवे के पास उपलब्ध हो। अन्यथा जैसा कि पूर्व में वर्णित है कि 60 किलोग्राम प्रति मीटर 90 यूटीएस रेल का ही प्रयोग किया जाएगा। अब बात करते हैं लूप लाइन में प्रयुक्त की जाने वाली न्यूनतम Rail Section के बारे में। लूप लाइनों में नवीनीकरण कार्य हेतु 60 किलोग्राम या बावन किलोग्राम प्रति मीटर की सेकेंड हैंड रेलें ही प्रयोग की जाएगी। यदि उपयुक्त कारणवश नई रेलों का उपयोग करना आवश्यक हो जाता है तो इसके लिए रेलवे बोर्ड की पूर्व सहमति आवश्यक होगी। अब चर्चा करते हैं साइडिंग में प्रयोग की जाने वाली न्यूनतम Rail Section के बारे में। इसे हम चर्चा के उद्देश्य से तीन वर्गों में विभाजित करते हैं। पहला, यदि साइडिंग डीएफसी रूट से डीएफसी रूट या डीएफसी रूट से 25 टन एक्सेल रूट। दूसरा, फीडर रूट से डीएफसी रूट या फीडर रूट से 25 टन एक्सेल लोड रूट। ऐसी रूटों पर न्यूनतम 60 किलोग्राम प्रति मीटर Rail Section का प्रयोग किया जाएगा। साथ ही वे अन्य साइडिंग जिन पर अनुमानित स्पीड।
50 किलोमीटर प्रति घंटा से ज़्यादा होगी, वहाँ पर भी 60 किलोग्राम प्रति मीटर रेल का प्रयोग किया जाएगा। परंतु वे अन्य साइडिंग जिन पर अधिकतम अनुमत गति 50 किलोमीटर प्रति घंटा तक है, वहाँ पर बावन किलोग्राम प्रति मीटर सेकेंड हैंड या बावन किलोग्राम प्रति मीटर इंडस्ट्रियल यूज़ रेलों का प्रयोग किया जाएगा। उम्मीद करता हूँ कि न्यूनतम Rail Section के संबंध में आप पूर्णतया स्पष्ट हो चुके होंगे। अब इस video class के दूसरे भाग में हम चर्चा करेंगे अनुमोदित रेल फास्टनिंग Fish Plate के बारे में। Recommended rail fastening fish plate के बारे में। Fish Plate का प्रयोग दो रेलों को जोड़ने के लिए इस्तेमाल में लाया जाता है। इन रेलों को जोड़ने हेतु फिश बोल्ट और दूसरे फिटिंग्स का भी साथ में इस्तेमाल किया जाता है। फिश प्लेटों का आरडीएसओ आरडीएसओ स्पेसिफिकेशन IRS T1 है, अर्थात फिश प्लेटें IRS T1 specification के अनुसार ही बनाई जाती है। फिश प्लेट जो हम सामान्यतः प्रयोग करते हैं उनमें पहला है T09M। यह फिश प्लेट बावन केजी रेल से के साथ इस्तेमाल में लाई जाती है, यानी कि बावन किलोग्राम प्रति मीटर रेलों को जोड़ने के काम में लाई जाती है। दूसरा है टी अठारह सौ अट्ठानवे, यह 60 किलोग्राम प्रति मीटर रेल को जोड़ने के काम में लाई जाती है। तीसरा है टी फाइव नाइन वन फाइव, यह रेलें, यह फिश प्लेट बावन किलोग्राम प्रति मीटर रेलों को जोड़ने के काम में लाई जाती है, परंतु यह फिश प्लेट एक मीटर लंबी होती है। और चौथा टी फाइव नाइन वन सिक्स, यह फिश प्लेट भी एक मीटर लंबी होती है जो 60 किलोग्राम प्रति मीटर रेल को जोड़ने के काम में लाई जाती है। आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे, यह स्नैपशॉट है 52 किलोग्राम Fish Plate का और 60 किलोग्राम Fish Plate का।
यहाँ पर विभिन्न प्रकार की दूरियाँ इसमें दिखाई गई है। खासतौर पर जो ध्यान देने योग्य है कि इन फिश प्लेट में जो होल बनाया जाता है, वह 27 mm डाया का होल बना हुआ रहता है। परंतु इन रेलों को इस्तेमाल करने के लिए रेलों में जो होल किया जाता है, वह 32 mm का होल किया जाता है। ठीक इसी प्रकार नीचे में 60 केजी का ही फेस प्लेट दिया हुआ है। यहाँ भी 27 mm डाया का फेस प्लेट में होल क्या हो रहता है, परंतु रेल में 32 mm डाया का होल करना होता है। यहाँ दो अन्य एक मीटर वाली फेस प्लेट को दिखाया गया है। यहाँ पर भी उसी प्रकार है 27 mm डाया का होल फेस प्लेट में रहता है। यहाँ भी 27 mm डाया का होल फेस प्लेट में रहता है और रेलों में 32 mm डाया का होल करना होता है। अब बात करते हैं जॉगल फेस प्लेट के बारे में। जॉगल फेस प्लेट का प्रयोग वेल्डेड जॉइंट और रेल फेलियर की स्थिति में क्लैंप के साथ इसका प्रयोग किया जाता है। जॉगल फेस प्लेटों का निर्माण I R S T one के स्पेसिफिकेशन के आधार पर किया जाता है। तीसरे टाइप की फेस प्लेट होती है combination face plate. Combination face plate चार के सेट में आती है और इनका प्रयोग दो डिफरेंट टाइप के Rail Section को जोड़ने के काम में आता है, जैसे कि 90 केजी, सॉरी 90 आर और बावन केजी और बावन केजी और 60 केजी रेलों को। इन चारों सेट के कॉम्बिनेशन फेस प्लेट में मार्किंग की हुई रहती है I R अर्थात inside right, O R outside right, I L inside left और O L outside left. Combination face प्लेटों का निर्माण I R S T one specification के आधार पर किया जाता है। यहाँ पर ध्यान देने योग्य यह बातें हैं कि on either side of combination face plate full length of rail should be used, यानी कि जब भी आप कॉम्बिनेशन फेस प्लेट का इस्तेमाल करेंगे तो जिन रेलों को जोड़ा जा रहा है वो रेलें अपनी पूरी लंबाई यानी पूरी स्टैंडर्ड लेंथ में होनी चाहिए। कॉम्बिनेशन रेलों का प्रयोग, अब एक नई कॉम्बिनेशन रेलें आ गई है जो फोर्ज्ड करके बनाई गई है, जिनका प्रयोग कॉम्बिनेशन फेस प्लेट की जगह प्रेफरेबली किया जाना चाहिए।
जॉगल फेस प्लेट और कॉम्बिनेशन फेस प्लेट की ड्राइंग नंबर्स के बारे में थोड़ी चर्चा करते हैं। बावन केजी रेलों में रेल फ्रैक्चर हो जाने की स्थिति में टी पचपन इक्यावन ड्राइंग नंबर की जॉगल फेस प्लेट का प्रयोग किया जाता है। दूसरा है टी बाईस सौ बयालीस और बाईस सौ तैतालीस नंबर की जॉगल फेस प्लेट। यह जॉगल फेस प्लेट 75 mm वाइड गैप एटी वेल्डिंग में बावन केजी रेलों के साथ प्रयोग में लाया जाता है। अगला जॉगल फेस प्लेट है 2246 और बाईस यह जॉगल फेस प्लेट 75 mm वाइड गैप एटी वेल्डिंग जो कि 60 केजी के साथ होगा, उसमें सीआई ब्लॉक के साथ इसका प्रयोग किया जाता है। अगला है टी फाइव एट फोर नाइन। इस जॉगल फेस प्लेट का प्रयोग साठ केजी रेलों के वेल्डिंग ज्वाइंट पर इसका प्रयोग किया जाता है। और T five eight four eight इस जॉगल फेस प्लेट का प्रयोग बावन केजी वेल्डेड ज्वाइंट के साथ में किया जाता है। अब बात आती है कॉम्बिनेशन फेस प्लेट की। कॉम्बिनेशन फेस प्लेट जो कि दो अलग टाइप की रेलों को जोड़ने के प्रयोग में लाया जाता है। अगर बावन केजी रेल और 60 केजी यूआईसी रेलों को जोड़ना है तो combination face plate 696 to 699 combination face plate का प्रयोग किया जाता है। और T six nine T six five nine four से T six five nine seven combination face plate का प्रयोग 60 केजी यूआईसी रेल और बावन केजी रेलों को सीआई ब्लॉक के साथ प्रयोग करके जोड़ने के काम में लाया जाता है। Congratulation for completing this video classes. इसमें हम आपसे एक सवाल पूछना चाह रहे हैं कि आपने इस वीडियो में क्या सीखा। How much mm dia hole shall be done in rail when using 60 kg 1 metre face plate? इसे हिंदी में है कि 60 किलोग्राम 1 मीटर फेस प्लेट का उपयोग करते समय रेल में कितने मिलीमीटर का व्यास का छेद किया जाएगा। आप अपने आंसर से कमेंट बॉक्स में दें। धन्यवाद।